चलिए दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है LEARNING DAY पर और मैं हूं आपके साथ Saurabh ojha। आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि जो बच्चे IERT से डिप्लोमा करना चाहते हैं या फिर सीधे-सीधे जो बच्चे polytechnic डिप्लोमा करना चाहते हैं और जो बच्चे सोचते हैं कि मुझे बढ़िया कॉलेज से करना है, उनके लिए IERT Prayagraj एक बढ़िया ऑप्शन होता है। बहुत सारे बच्चे इसके बारे में जानते हैं, बहुत सारे बच्चे इसके बारे में नहीं जानते हैं। तो जो बच्चे नहीं जानते, आज के इस वीडियो को पूरा स्टार्टिंग से लेकर के लास्ट तक देखेंगे, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है IERT से रिलेटेड। और जो बच्चे जानते हैं उनके लिए अपडेट ये है कि IERT में फॉर्म कब से आप फिल कर सकते हैं, कब तक फिल कर सकते हैं, कितने रुपए फीस है, नई अपडेट क्या आई है IERT में, सब बताने वाले हैं आज के इस वीडियो में। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को जरूर भेजें, वीडियो को लाइक करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से Telegram Instagram पर जरूर जुड़ें। हम आपको आगे एक बहुत बढ़िया चीज बताने वाले हैं कि LEARNING DAY आपको तैयारी भी करवाएगा polytechnic entrance exam की, IERT की। तो सभी चीज़ों के लिए आपका केवल और केवल एक सोल्यूशन, आपका अपना LEARNING DAY। मैं अबिरल सर और हर्षित सर मिल के आपके लिए ज़बरदस्त हर एक प्लान करने के लिए तैयार हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि IERT का फुल फॉर्म क्या होता है, institute of engineering and rural technology. इसको हम IERT बोलते हैं और IERT Prayagraj के नाम से इसको हम जानते हैं। ये कहा जाता है कि यूपी में यूनिक कॉलेज है, यूपी में एक ही कॉलेज है। जैसे अगर आप इस यूपी जेकअप से polytechnic entrance exam का फॉर्म भरते हैं तो उसके कॉलेज लगभग हर एक डिस्ट्रिक्ट में है। लेकिन अगर हम बात करें दोस्तों IERT की, तो IERT केवल और केवल एक ही है, प्रयागराज में है। बहुत बढ़िया स्कोप है, पढ़ाई भी बढ़िया होती है और यहाँ से प्लेसमेंट भी बहुत बढ़िया बढ़िया होता है। लगभग बहुत सारे बच्चों को मैं IERT के जानता हूँ जो कि बढ़िया बढ़िया कॉलेज में इस वक्त जॉब, मतलब बढ़िया कॉलेज से, IERT बढ़िया कॉलेज है, यहाँ से पढ़ के बढ़िया कंपनी में जॉब कर रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर में और गवर्नमेंट सेक्टर दोनों सेक्टर में। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि इसका प्रोसेस क्या होता है। तो सबसे पहली चीज़ और सबसे बड़ी चीज़ ये है दोस्तों कि जो IERT का फॉर्म फिलिंग है वो स्टार्ट हो गया है। जी हाँ दोस्तों, 15 दिसंबर 2023 से IERT बैच 2024-25 का फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो गया है। और ये फॉर्म फिलिंग की लास्ट डेट दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं 30/4/2024 है। 30/4/2024 तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं IERT का, मतलब 30 अप्रैल तक। और इसमें जो फीस लग रही है, जनरल और ओबीसी ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों के लिए तेरह सौ पचास रुपये, एससी एसटी के लिए 1350, मतलब किसी भी बच्चे के लिए किसी भी प्रकार का कोई डिस्काउंट नहीं है, चाहे जनरल का हो, ओबीसी का हो, एससी एसटी ईडब्ल्यूएस किसी भी कैटेगरी का हो, तेरह सौ पचास रुपये उसकी फीस लगेगी। अब दूसरी चीज़ ये आती है कि आप फीस कब तक भर सकते हैं, तो ते-, 30 अप्रैल तक ही फीस आप भर सकते हैं, 30 अप्रैल तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। करेक्शन की डेट आपको 1 से 2 जनवरी मिल जाएगी और एग्जाम की जो डेट है वह भी इसमें बताया गया है 11 से 14 जून के बीच। 11 से 14 जून के बीच लगभग लगभग दोस्तों आपके पास 5 महीने का टाइम है। इस 5 महीने के टाइम पे आप तैयारी बहुत ज़बरदस्त कर सकते हैं। IERT में आपको आसान तरीके से एडमिशन मिल सकता है। अब एडमिट कार्ड कब, अ, आपको अवेलेबल करवाया जाएगा, तो ये एग्जाम के थोड़ा सा पहले आपको अवेलेबल करवाया जाता है, लगभग 10 दिन पहले। 10 दिन पहले आपको आपके हाथों में एडमिट कार्ड होगा। लेकिन आप अभी से टारगेट बना के चलिए कि फॉर्म आपको आज ही फिल कर देना है ताकि आपके दिमाग से एक टेंशन खत्म हो जाए। दूसरी चीज़, तैयारी के लिए आपको LEARNING DAY से जुड़ जाना है टेलीग्राम पर, Instagram पर और इस यूट्यूब चैनल पर। अब दोस्तों दूसरी चीज़, अगर हम इसके बारे में और अच्छे से ब्रीफ तरीके से बात करें कि क्या-क्या इसमें डॉक्यूमेंट आपका लगता है, क्या-क्या आपको बेनिफिट हो सकता है, तो और एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया क्या है, तो इस सब के बारे में एक हम ब्रीफ वीडियो बनाएंगे। लेकिन यहाँ पर मैं आपसे एलिजिबिलिटी के क्राइटेरिया के बारे में अगर बात करूं तो मैं डिस्कस करना चाहता हूं। आप अप्लाई कैसे करेंगे, आपके पास डॉक्यूमेंट क्या-क्या होने चाहिए, ये सारी चीज़ें मैं बताऊंगा आपको। आप यहाँ से डिप्लोमा कर सकते हैं, ठीक है ना, थ्री ईयर का डिप्लोमा। अब इसमें आपके पास एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, class tenth high school with science math या एक किसी भी मतलब साइंस से या फिर मैथ से आपका हाई स्कूल होना चाहिए। और एज लिमिट, सबसे बड़ी बात जो होती है एज लिमिट, वो चौदह साल के आप होने चाहिए। एज लिमिट देखी जाएगी आपकी एक सात दो हज़ार तेईस, एक सात दो हज़ार तेईस मतलब एक जुलाई दो हज़ार तेईस को आप चौदह साल के पूरे हो चुके हों तब आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और जो दूसरा क्राइटेरिया दोस्तों इसका होता है, ये ten plus two intermediate exam with English and history as a compulsory subject in ten plus two और हाई स्कूल लेवल। ये मैनेजमेंट डिप्लोमा के लिए है जो चार सेमेस्टर का होता है। लेकिन आपको दोस्तों ये छः साल वाले मतलब छः सेमेस्टर वाले पे ध्यान देना है, जो तीन साल का डिप्लोमा होता है, इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी डिप्लोमा होता है, ये छः सेमेस्टर का होता है, तीन साल में कंप्लीट होता है। इसके लिए आपका क्राइटेरिया टेन आप पास होने चाहिए मैथ या साइंस से, और आपकी एज जो है वो चौदह साल एंड एबव होनी चाहिए। और अगर आप मैनेजमेंट डिप्लोमा करना चाहते हैं दो साल वाला, तो उसके लिए आप टेन प्लस टू होने चाहिए। तो दोस्तों ये तो बात रही थोड़ा सा कि आपके पास क्या-क्या होना चाहिए, आप एलिजिबल कैसे हो सकते हैं। और तीसरी एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया ये कुछ इस प्रकार से होता है, डिप्लोमा होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम में। तो मेन जो मुझे लगता है कि जो मैक्सिमम बच्चे रहते हैं वो इसी पहले वाले सेगमेंट से ही होते हैं कि छः सेमेस्टर का और थ्री ईयर वाला, तो उन बच्चों को इस पर ध्यान देना है। और हमारी मेन जो तैयारी होगी वो पहले और दूसरे क्राइटेरिया वाले बच्चों के लिए ही करवाई जाएगी LEARNING DAY के इसी यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को जरूर भेजें। आगे हमारी आपकी मुलाकात ऐसे ही बहुत अच्छे तरीके से होती रहेगी। अब बहुत जल्द हम polytechnic entrance exam और IERT के एंट्रेंस एग्जाम के लिए क्लासें स्टार्ट करने वाले हैं। उसकी डेट, क्लास शेड्यूल, सारी की सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे। लाइव क्लास चलेगी, लाइव क्लास आपको मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, टेलीग्राम में जरूर जुड़ें, अपने दोस्तों को जरूर भेजें। दीजिए अपने दोस्तों Saurabh ojha को इजाजत, फिर हमारी आपकी मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। तक तक तब तक रखिए आप अपना ख्याल, पढ़ाई करिए। जय हिंद।